दोस्तों आज मैं आपको एक प्लान देने वाला हूं। प्लान ये देने वाला हूं कि आपको मैं पांच लाख, दस लाख, कोई कहे तो पचास लाख तक भी लाइक मैं आपको पैसा दे सकता हूं। आप ट्रेडिंग करो, दबा के पैसा कमाओ, कोई दिक्कत की बात नहीं है। बट मैं आपको बता देना चाहता हूं इस प्लान के पीछे का हिडन फैक्टर। बहुत सारे लोगों को ऐसे प्लान मिलते होंगे। आज मैं भी आपको इस प्लान के बारे में समझाता हूं और मेरा मानना यह है कि मेरे ट्रेडिंग चैनल के ऊपर ये चीजें क्लियर होनी चाहिए कि करना क्या है, क्या नहीं करना। मेरे हर सब्सक्राइबर को इस चीज की इंफॉर्मेशन होनी चाहिए। वीडियो को अंत तक देख लेना, आप कभी भी इस ट्रैप में फंसोगे ही नहीं। देखो दोस्तों, नॉर्मली हम लोग जो मूवीज देखते हैं या फिर कह सकते हो हमारे पीछे के जो भी लाइक बैकग्राउंड में हिस्ट्री में जो चीजें हुई हैं, जैसे कि मैं बात करूं रामायण की बात करूं तो पता लगता है कि हमें क्या करना चाहिए। सिंपल सी बात है, यही तो सिखाता है वो हमको। इसी तरीके से महाभारत देखते हो तो क्या पता लगता है? पता लगता है कि हमें क्या नहीं करना चाहिए। यही तो कॉन्सेप्ट समझाते हैं दोनों चीजें। इसी तरीके से रियल लाइफ के अंदर भी आपको ये चीजें पता होनी चाहिए कि मुझको क्या करना है और क्या नहीं करना है, तभी आप एक अच्छी लाइफ जी सकते हो। आज मैं आपको इस सीरीज के अंदर, इस पर्टिकुलर वीडियो में यह बताऊंगा कि क्या नहीं करना है। आइए समझाता हूं। देखिए, मार्केट में एक नए तरीके की चीज चल रही है। नए तरीके की चीज क्या है, इसको बोलते हैं बेसिकली डब्बा ट्रेडिंग। नाम बहुत सिंपल है, डब्बा ट्रेडिंग। आप कहोगे भाई डब्बे के अंदर ट्रेडिंग होती है क्या, इसका क्या मतलब है, हमारे पैसे डब्बे में डाले जाते हैं? ना जी, इसके अंदर आपकी पूरी की पूरी जिंदगी भर की कमाई डब्बे में चली जाती है, आपके पूरी फैमिली का फ्यूचर डब्बे में चला जाता है। आप कहोगे बोलना क्या चाहते हो, सीधा सीधा बताओ। सीधा सीधा ही बता रहा हूं, समझो। इस चीज से दूर से इसको नमस्ते करो। और कभी आपको कोई बोले डब्बा ट्रेडिंग कर लो जी, कोई दिक्कत नहीं आती, आइए दिक्कत समझाता हूं। नॉर्मली मेरे पास में बेसिकली काफी सारे क्लाइंट आते रहते हैं। डब्बा ट्रेडिंग का मतलब समझो, सबसे पहले कॉन्सेप्ट क्लियर करो। देखो, वो हर आम आदमी जो भी ट्रेडिंग के अंदर जाना चाहता है, जो भी अपना फ्यूचर क्रिएट करना चाहता है ना, उसको पता होना चाहिए कि इस ट्रैप से बचना कैसे है। और इस ट्रैप में आम आदमी तो फंस ही जाता है। क्यों फंस जाता है, सोचो। मैं आपको बोल रहा हूं, अजी ये एक नंबर है, इस पे कॉल करो, इस पे करने के बाद पांच लाख रुपए तक का अकाउंट आपको मिल जाएगा, दस लाख रुपए का अकाउंट आपको मिल जाएगा, पचास लाख रुपए का अकाउंट आपको मिल जाएगा। कोई पूछे कोई फ्री में आपको पैसा क्यों देगा? हाजी हम फ्री में कहां दे रहे हैं आपको, हम स्कीम तो बता रहे हैं। पचास लाख का फंड है, इसके ऊपर जो प्रॉफिट होगा वो सारा आपका, बस जो नुकसान होगा ना वो हमको दे देना। वो कैसे देना, चाहे तुम्हारा घर बिके, ठीक, तुम्हारी पूरी फैमिली बिके, ठीक, तुम्हारी कार बिके, बाइक बिके, तुम्हारी खेती बिके, तुम खुद बिको, अपनी किडनी बेचो, मेरे पैसे दे देना। आप कहोगे कैसी प्लानिंग बता रहे हो जी? जी हाँ, ये ट्रू डार्क रियलिटी है। किस चीज के बारे में? डब्बा ट्रेडिंग के बारे में। आइए ढंग से समझते हैं, है क्या गेम, क्या है। नॉर्मली देखो गेम क्या होता है। नॉर्मल मान लीजिए मैं अपने घर में बैठा हूं, ठीक है, मैं यहाँ पे घर में बैठा हूं और मैं कहता हूं भाई देखो मैं तो जेन्युइन तरीके से काम करूंगा, धीमे धीमे करूंगा, लंबा जाऊंगा। इसी तरीके से दूसरा इंसान यहाँ पे बैठा हुआ है, वो कहता है मैं भी इसी थ्योरी के साथ काम करता हूं, कम कमाएंगे बट आराम से खाएंगे, कोई दिक्कत की बात नहीं है। यहां बैठकर मैंने बोला मैं क्या करूं, तो किसी ने मुझे बताया कि ट्रेडिंग करो।
अब जब trading की बात आती है तो trading करे तो करे कहां पर? नॉर्मली अगर पहले की बात करें, लाइक जब मैं टेंथ क्लास में था या नाइन्थ क्लास में था, उस समय मैं सोचता था कि अगर मैं एसबीआई के अंदर मैंने अकाउंट खोला है, अगर मैं एसबीआई के अंदर अपना पैसा इन्वेस्ट करना चाहता हूं, कहां से कर सकता हूं? मुझे उस समय अवेयरनेस नहीं थी। बट आज की बात करें, पता लगा कि जो ब्रोकर होते हैं, लाइक इसमें तीन पार्टी इन्वॉल्व होती है। पहली पार्टी कौन है? लाइक खुद मैं जो काम करना चाहता हूं, और दूसरी पार्टी इसी जगह पर दूसरा इंसान जो दूसरा जो काम करना चाहता है। ठीक है, एक ही चीज को कोई ना कोई खरीदेगा बेचेगा ना। मान लो कोई एक्स वाई जेड कोई भी चीज है, उसको कोई खरीदने के लिए होगा तो कोई बेचने के लिए भी होना चाहिए। कॉन्सेप्ट समझना, जिसको ये समझ में आ गया ना भाई, तुम ट्रैप से बच जाओगे जिंदगी भर के लिए, क्योंकि गड़बड़ एक बार होती है, ठीक है, बार बार नहीं होती। एक बार धोखा हो सकता है, बार बार नहीं हो सकता। अगर बार बार धोखा हो रहा है ना तो अपनी तरफ देखो, तुम ही मूर्ख हो। ये सच है, मैं अपने लिए भी बोलूंगा, अगर मैं कहीं पर एक बार इस इस ट्रैप में फंस चुका तो उसके बाद दोबारा भी अगर मैं ऐसे ट्रैप में फंसता हूं देन डेफिनेटली मैं ही मूर्ख हूं, नॉट लाइक दूसरा इंसान। तो पहली कंडीशन, पहली चीज क्या होगी, यहां पर बायर सेलर होना चाहिए। दूसरी कंडीशन क्या होती है, हमारा सेबी है। सेबी ने बोला है कि भाई एक्सचेंज के साथ ही काम करोगे, ठीक, और एक्सचेंज के साथ में फिर ब्रोकर जो होंगे वही ब्रोकर के साथ आप काम करोगे। थर्ड पार्टी कौन हुआ यहां पे? ब्रोकर। ठीक, ध्यान देने की बात है, अगर आप शेयर मार्केट में काम करने आए हो ना, तीन चीजें होना जरूरी जरूरी है। पहला तो आप जो किसी को खरीदना चाहते हो, किसी चीज को, किसी के शेयर्स को। दूसरा इंसान जो यहां पे बेचना चाहता है। तीसरी चीज एक्सचेंज, जो इन दोनों के द्वारा दिए गए ऑर्डर्स को मैच कराती है ताकि कोई भेदभाव ना हो जाए। सोचो मैंने यहां पे बोला मैं सौ रुपए में खरीदना चाहता हूं, इसने बोला मैं एक सौ दस में बेचना चाहता हूं, सिंपल सी बात है। तो यहां पे गड़बड़ ना हो जाए, इस कंडीशन को कौन मैनेज करता है? एक्सचेंज। और एक्सचेंज पे किसकी नजर होती है? सेबी की। सेबी की नजर ब्रोकर पे भी होती है। जो ब्रोकर का काम क्या होता है? आपके घर से लेकर एक्सचेंज तक ऑर्डर डालना। देखो समझो, मान लो यहां पर मैं बैठा हूं अपना लैपटॉप लेके, मैंने बोला भाई देखो मैं यूएसडी आईएनआर के अंदर काम करता हूं, करेंसी के अंदर, और मुझको यहाँ पे टेन लॉट बाय करना है। चलो जी बहुत अच्छा, तालियां, बाय करना है। चलो यहां से ऑर्डर गया, ऑर्डर जाना चाहिए यहां से, लाइक यहां पे कौन होगा बीच में? ब्रोकर। ठीक, जेन्युइन ब्रोकर, वो भी कौन सा ब्रोकर? सेबी रजिस्टर्ड, ध्यान रखना। दूसरी जगह पर कोई इंसान बैठा हुआ है, वो भी अपना लैपटॉप खोल के बैठा हुआ है, उसने बोला मैं यूएसडी आईएनआर के दस लॉट सेल करना चाहता हूं। मार्केट में एक बार समझ लेना, कोई चीज अगर खरीदारी हो रही है ना तो कोई खरीदने वाला होना चाहिए, कोई बेचने वाला होना चाहिए। ये सबसे पहला फंडामेंटल कॉन्सेप्ट है। समझाऊंगा क्यों ये बोल रहा हूं, अभी वीडियो में देखना आगे। यहां से दूसरा ब्रोकर कोई भी हो सकता है, ब्रोकर यहां तक क्या आएगा, ब्रोकर का काम यहां पर भी ब्रोकर ही है। ठीक, ये भी कौन सा हो सकता है? सेबी रजिस्टर्ड। ठीक है, ये भी सेबी रजिस्टर्ड, दोनों होने चाहिए। कोई भी हो सकता है ब्रोकर, हजारों ब्रोकर हैं, बट वो सेबी रजिस्टर्ड होने चाहिए, जेन्युइन उनकी तरफ से। देन थर्ड पार्टी यहां पे आ जाती है, कौन? एक्सचेंज।
एक्सचेंज हमारे यहाँ पे एनएसई लाइक बीएसई, ये तो हुए ही हुए। इसी के साथ में 22 प्लस एक्सचेंज और होते हैं जिनको रीजनल एक्सचेंज बोलते हैं, उसमें ज्यादा लोग काम नहीं करते, हम दो को जानते हैं मैक्सिमम। अब देखो, अगर आप शेयर मार्केट में काम करना चाहते हो ना, जेन्युइन तरीके तीन चीजें होनी होनी चाहिए। आप और आपका दूसरा इंसान जो खरीदारी बेचना चाहता है, बीच में ब्रोकर जो आपके घर से ऑर्डर उठाएगा, यहां से उठाकर एक्सचेंज तक पहुंचाएगा, और यहां से उठाकर ये वाला ब्रोकर यहां से यहां तक पहुंचाएगा। और एक्सचेंज का काम क्या होगा, इन दोनों ऑर्डर को मैच करना, ठीक। और मैच होने पर क्या होगा, आपने बाय किया है तो आपके अकाउंट में यूएसडी आईएनआर आ जाएंगे, उस इंसान ने सेल किए हैं तो उसके पास में आपके द्वारा दिए गए पैसे चले जाएंगे। सिंपल सी बात है। इस तरीके से पूरा का पूरा बिजनेस मॉडल वर्क करता है, जिसको हम लोग बोलते हैं stock market, ठीक। अब ध्यान से देने की, समझने की बात है, यहां पर ध्यान से समझना। बात यह है कि जो ब्रोकर है, ठीक, उसकी बात करें, एक्सचेंज है उसकी बात करें, ठीक, सेबी है उसकी बात करें, ठीक, इन्होंने रूल्स एंड रेगुलेशंस बनाए हुए हैं। ब्रोकर का कहना है कि भाई मैं एक आपसे पैसा लूंगा, जिसको मैं बोलता हूं ब्रोकरेज। ब्रोकरेज कितना होता है? थर्टी फोर्टी रुपीज मैक्सिमम, ठीक है, पर ट्रेड के ऊपर। किस काम के? आपके घर से ऑर्डर एक्सचेंज तक पहुंचाने के। ये रास्ता जो है ना, घर से बैठे बैठे आपने किया, उसका वो पैसा लेता है और आपको एक टर्मिनल देता है जिसमें आपको काम करना ईजी रहता है। एक्सचेंज का काम क्या है? ऑर्डर को मैच कराना। वो भी कहता है भाई मैं तुमसे ट्रांजेक्शन चार्ज लूंगा, एक्सचेंज ट्रांजेक्शन चार्ज, वो डिपेंड करता है आपके कितने पैसे, कितने की ट्रेड है उसके ऊपर। सेबी कहता है देखो मैं सबके ऊपर बैठा हूं यार, चौधरी बन के, मुझको भी तो यहाँ पे पैसा चाहिए, मैं भी तो सर्वाइव करना चाहता हूं, तो ये भी आपसे कुछ ना कुछ चार्ज लेता है। यहां पर क्या है, ये चार्ज कटने के बाद में जो आपने बाय किया और बाद में सेल किया, जो बीच का डिफरेंस था उसके अंदर से इनके चार्ज घटा दो तो फाइनल प्रॉफिट आपके जेब में आ जाता है। कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है, सिंपल सी बात है। ये हुई रियल मार्केट जिसको हम बोलते हैं। अब सोचो, ब्रोकरेज वाला बोले बंदा आपसे कोई पैसा नहीं लूंगा, एक्सचेंज बोले आपसे भी कोई पैसा नहीं लूंगा, सेबी बोले तुमसे भी कोई पैसा नहीं लूंगा। आप सोचो ये सर्वाइव कैसे करेंगे? Survive not possible. तो यहां पर क्या आता है, यहां पे गेम आ जाता है एक चीज का जिसको बोलते हैं डब्बा ट्रेडिंग। ध्यान से समझ लेना, गड़बड़ नहीं होनी चाहिए इसके अंदर, कभी फंसना नहीं चाहिए कोई भी मेरा सब्सक्राइबर, ठीक है। डब्बा ट्रेडिंग, इसका मतलब क्या हुआ, मैंने बोला भाई देखो एक काम करता हूं मैं ना, यहां मान लो मैं ये हूं, मैंने बोला देखो भाई आप सारे के सारे बंदे जितने भी हो ना, एक काम करो, मैं आपको एक अकाउंट देता हूं, एक टर्मिनल देता हूं। मैंने क्या किया, कवि शर्मा के नाम से एक सॉफ्टवेयर बनाया, जैसे कि लाइक होता है ना नॉर्मली ZERODHA है जैसे, इसी तरीके से मैंने एक सॉफ्टवेयर बनाया और सॉफ्टवेयर आपके लैपटॉप में इंस्टॉल करा दिया। उसके अंदर मैंने क्या किया, एपीआई की वजह से, लाइक एपीआई होती है, हिस्ट्रिकल डाटा मिल जाता है, उसको कनेक्ट कर दिया सॉफ्टवेयर में, तो सेम टू सेम जो प्राइस यहाँ पे चल रहा होगा ना यहाँ पे चलेगा। यहाँ पर आप ट्रेड करोगे, मान लो आपने बोला दस लॉट मुझे बाय करना है, आपके बाय हो जाएंगे। आपके बाय होने के बाद में प्रॉफिट लॉस स्टेटमेंट के अंदर आपको दिखाई भी देंगे कि आपको पांच सौ रुपए का प्रॉफिट है, आपको हजार रुपए का प्रॉफिट है, दिखेगा भी, कमाल की बात। बट ध्यान देने की बात है, यहां से सॉफ्टवेयर से आपका ऑर्डर कहीं गया ही नहीं है, समझ रहे हो। पीछे बैक एंड में ना तो सेबी है, ना एक्सचेंज है, ना ही ब्रोकर है, बस आपका सॉफ्टवेयर है। उसके साथ में मैंने एपीआई ली और कनेक्ट कर दी, और कनेक्ट करने के बाद में आपको बोला भाई गेम खेल, दिक्कत की बात नहीं है। अब तुम यहां पे दस लॉट में खेलो, सौ लॉट में खेलो, हजार लॉट में खेलो, दस हजार लॉट में खेलो, मैंने तुमको बोला हुआ है देखो पैसा नहीं देना, कोई फंड डालने की जरूरत नहीं है, सिंपल सी बात है। बस ये ध्यान रखो, प्रॉफिट हुआ तो आपको प्रॉफिट आता रहेगा। प्रॉफिट कैसे आएगा? हवाला का जो पैसा होता है उससे आएगा। देखो एक कॉमन सेंस की बात समझो, अगर सौ लोग ट्रेड करते हैं ना, सौ में से नब्बे लोग नुकसान कराते हैं और दस लोग प्रोफेशनली ट्रेड करके प्रॉफिट गेन करते हैं। ये नब्बे लोग जो होते हैं, लाइक इनके पास में कहां से आते हैं? आपने देखा होगा, आपने ऐसे ऐसे ब्रोकर के साथ अकाउंट खोले होंगे, आपको कॉल आती है, आप शेयर मार्केट में काम करते हो नहीं करते हो, बहुत सारे लोगों पे आती है, मेरे पे भी आती है, मैं तो उनकी टांग खींचता हूं, क्योंकि मान लो मैं कभी बोर हो जाता हूं ना, मैंने कहा यार चलो इसकी बैंड बजाते हैं, पहले बात करते हैं, पता तो लगे इसके पास नंबर कहां से आया। कहता है कि फाइनेंशियल मार्केट से आया। वाजी हम इतने करोड़पति हैं क्या कि हमारा फाइनेंशियल मार्केट में नंबर सर्कुलेट हो रहा है? कौन से अंबानी के खानदान से हैं? सोचने की बात है ना, इस चीज पर आदमी नहीं सोचता। यहां से कॉल आता है, कॉल आने पर वो कहता है देखो जी आपके पास पैसा नहीं है काम करने के लिए, इन नब्बे परसेंट की बात कर रहा हूं, इन दस परसेंट को छोड़ दो, इनके पास ये पूरी नॉलेज होती है, उनको पता है मार्केट में काम कैसे करना है, कैसे पैसे कमाना है और कैसे ट्रैप से बचना है। ये नाइंटी परसेंट वाले बंदों का डाटा देखते हैं। कैसे देखते हैं? आपने किसी फर्जी ब्रोकर के साथ में अकाउंट खोला होगा, बहुत सारे होते हैं ऐसे ब्रोकर जो कुछ पैसा लेते ही नहीं है, एक्चुअल में वो आपका डाटा सेल करते हैं, आपको पता ही नहीं है, आपकी पूरी खानदान की लिस्ट वहां पे चली जाती है कि इसके फोन में इतने नंबर, इस तरीके के नंबर, ये चीजें, इतना सारा डाटा। आज का टाइम जिसके पास पैसा है वो पैसा कमाता तो है, बट उससे ज्यादा पैसा वो कमाता है जिसके पास डाटा होता है। और ये नाइंटी परसेंट लोग जो होते हैं बेचारे, मान लीजिए किसी को लॉस हुआ हुआ है, किसी के पास पैसे ही नहीं है, तो ये लोग क्या करते हैं, ऐसे लोगों को कॉन्टैक्ट करते हैं। कॉन्टैक्ट करने के बाद बोलेंगे सोचो कितना अच्छा प्लान है यार, मैं आपको प्लान दे रहा हूं ना, तो तुमको कोई पैसा लगाना, सीधा सॉफ्टवेयर डाउनलोड करो, प्रॉफिट होगा, ईमानदारी से पैसा मैं तुम्हें दूंगा। और देते हैं, ये बात ध्यान रखना, वो देते हैं। बट ध्यान दो, नाइंटी परसेंट लोग पोपट हैं। क्यों पोपट हैं? क्योंकि उनको ना तो कोई स्ट्रैटेजी आती, ना उन्होंने कभी फाइनेंशियल नॉलेज के बारे में लर्न करने की कोशिश की। और सबसे कीमती चीज, ट्वेंटी परसेंट टाइम मार्केट में स्ट्रैटेजी वर्क करती है तो एटी परसेंट टाइम तो साइकोलॉजी है। अगर इस इंसान की साइकोलॉजी अच्छी होगी तो वो ऐसे ट्रैप में, इलीगल चीज में क्यों फंसेगा? सोचो भाई, ऐसे ही जगह पर जान चली जाती है। ये जो लोग होते हैं ना, जो आपको पैसा कहते हैं कि कोई दिक्कत नहीं भाई, तुमको कोई पैसा नहीं डालना, ये पकड़ो हमारी लिंक, सॉफ्टवेयर की लिंक, इसको डाउनलोड करो, इसके अंदर अपनी एक आईडी बनाओ, अपना आधार कार्ड डालो, जो भी चीजें मांगते हैं, मतलब सिक्योरिटी के लिए, ताकि उस बंदे की पूरी इंफॉर्मेशन पता लग जाए, ताकि कल को वो भाग भी ना पाए, समझ रहे हो, ट्रैप में फंसाने के लिए। अब हुआ क्या, ये बेचारे नाइंटी जो लोग हैं नुकसान खा रहे हैं, इनके नुकसान खाने का कारण क्या था? पहली चीज़, इनके पास पैसा कम होता है, इसी कारण ही बेचारे ऑप्शन बायर बन जाते हैं और ऑप्शन बायर तो केवल 33% चांस है जीतेगा। अब मेरे पास ऐसी कॉल आती है, मैंने बोला एक गेम खेलते हैं मेरे भाई, उन्होंने बोला क्या गेम खेलते हैं? मैंने कहा देखो भाई मैं गेम तो खेलूंगा, चल ठीक है मैं 5 लाख का अकाउंट तेरे साथ ओपन कर लेता हूँ, मैं 5 क्या 50 का भी कर लूँ, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ठीक है मैं करूंगा ऑप्शन सेलिंग। कहते हैं ना जी ना, हमारे सॉफ्टवेयर में ऑप्शन सेलिंग अलाउ नहीं होती। मैंने कहा भाई ये पोपट बनाने का रास्ता किसी और को करना। आप खुद सोचो, उसको भी पता है कि ऑप्शन सेलर 66% चांस है जीत जाएगा। अब अगर मैं ऑप्शन सेलिंग करूंगा, ये लोग कभी भी आपको ऑप्शन सेलिंग करने नहीं देंगे, ठीक है। ये कहेंगे कोई नहीं ऑप्शन बाइंग करो यार, कम पैसा लगता है, तुम्हारे पे पहले ही पैसे नहीं है। वो आपको ऐसी चीज बताएंगे कि आपको यहाँ पे लगेगा अरे कितना अच्छा आदमी है यार, ये बंदा हमसे पैसा ही नहीं ले रहा है। ध्यान रखो, आपको प्रॉफिट होने की प्रोबेबिलिटी बहुत कम है। पहली चीज 33% चांस है तुम जीतोगे, उसके साथ में ही तुम्हारे माइंड पर प्रेशर डाल देंगे किस चीज का, कि तुम्हारे पास पैसे नहीं है, पैसे जल्दी कमाने हैं तो थोड़ी क्वांटिटी बढ़ाओ ना, और क्वांटिटी जैसे ही बढ़ाई और आपकी वहां पे बैंड बजना शुरू, एकदम शुरू हो जाती है। क्योंकि मार्केट में नुकसान होने का कारण क्या है, अपने लेवल से ज्यादा क्वांटिटी को लेना। अभी मान लो मैं बैठा हुआ हूं, मैं आराम से लाइक कह सकते हो ट्रेड लेके बैठा हूं और मेरी क्षमता है कि मैं 500 लॉट में काम कर सकता हूं, मैं टेंशन फ्री होकर बात कर रहा हूं आपसे अभी भी, ठीक है, कर सकता हूं तो कोई दिक्कत नहीं है। सोचो मेरी क्षमता होती 5 लॉट की और मैंने 100 लॉट ले रखे होते हैं, भाई 10 बार फोन चेक करता, वही चीज यहाँ पे होती है, समझ रहे हो। आपके पास में एक सॉफ्टवेयर दे दिया, उस सॉफ्टवेयर का कोई कनेक्टिविटी कहीं से नहीं है, वो सॉफ्टवेयर खुद से खुद में ही अंदर कैलकुलेट करता रहता है, उसका डाटा हाँ उन लोगों के पास जाता है कि कितना प्रॉफिट गेन किया, कितना लॉस गेन किया। उसके अंदर एक वर्चुअल नंबर आपको दे दिया जाता है कि 50 लाख का अकाउंट है, प्लस माइनस प्लस माइनस होते होते अगर प्लस हो गया तो आपको पैसा मिलेगा, माइनस हो गया तो पैसा आपसे छीन लिया जाएगा, चाहे आपकी जान चली जाए, आपकी किडनी चली जाए, उनको फर्क नहीं पड़ता। ये बात ध्यान रखना, गरीब आदमी इसमें फंसता है और गरीब आदमी इसलिए फंसता है उसको पता नहीं होता कि उसके साथ हो क्या रहा है, ठीक। आपने काफी टाइम देखा होगा, आपको कॉल आती है, आप टाटा सफारी कार जीत गए हो। मैं तो 2-3 बार जीता हूं, बट अब तक किसी ने मुझे उसका एक टायर तक नहीं दिया, ठीक है। कहते हैं तुम 25 लाख रुपए जीत गए। मैं सोचता हूं यार मेरी किस्मत इतनी अच्छी कैसे हो गई, मैंने कुछ कर्म कांड नहीं किया फिर भी मैं 25 लाख रुपए जीत गया। हंसने वाली बात है। देखो मेरे साथ भी, मैं अपनी बताना चाहूंगा, ये चीज बोलने में मुझे कोई शर्म भी नहीं है। मेरे साथ में भी एक बार फ्रॉड हुआ। ये फ्रॉड होना बहुत ज्यादा कीमती है, तब तक आपको अवेयरनेस नहीं आएगी। मुझे बेसिकली मैंने पेटीएम से काफी सारी चीजें ऑर्डर की, नाम लेने में कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि हुआ फ्रॉड मेरा उनके साथ में, तो क्या दिक्कत है। पेटीएम से मैंने कुछ चीजें ऑर्डर की, मुझे पता लगा डिलीवरी बॉय ने मेरी पूरी डिटेल जो थी उस थर्ड पार्टी को बेच दी। थर्ड पार्टी को बेचने के बाद में हुआ क्या, मुझे वहां से कॉल आती है कि आपने पेटीएम से प्रोडक्ट मंगाया था। मैंने कहा जी बिल्कुल सही बोल रहे हो, तुम्हारा ये फोन नंबर था। मैंने कहा यार ये फोन, फोन नंबर तो मेरे किसी दोस्त को भी नहीं पता, ये नंबर बता रहा है, इसका मतलब ये जेन्युइन पेटीएम से बात कर रहा है। उन्होंने बोला तुमको ये ऑफर लगा है, ये लिंक है, इस पर क्लिक करो। जैसे ही मैंने लिंक पे क्लिक किया, मेरे पेटीएम से थ्री थाउजेंड रुपीज तुरंत वहां से गायब हो गए। I was shocked कि हुआ क्या, बिकॉज ये बात है आई थिंक टेंथ या ट्वेल्थ क्लास की। ट्वेल्थ क्लास में जब मैं था, मुझे बिल्कुल भी अवेयरनेस नहीं थी, नया नया पेटीएम ओपन किया था। उस बात से, उस समय से आज तक एक चवन्नी का कभी मेरे साथ स्कैम नहीं हुआ। पता है क्यों नहीं हुआ? बिकॉज वही कॉन्सेप्ट जो मैंने बताया कि भाई रामायण के अंदर क्या सीखते हैं, क्या करना चाहिए। देखो मैं अपने चैनल पर बताता रहता हूं ना क्या क्या करना चाहिए, ये महाभारत से क्या सीखते हैं, क्या नहीं करना चाहिए, वही चीज यहां पे आ जाती है मेरे भाई। ऐसे ट्रैप में कभी भी फंसने की कोई कंडीशन होती नहीं है। अब मेरे पास में मुझे पता है कि लिंक से अकाउंट गायब हो जाते हैं, इसी कारण मैंने यूट्यूब के नीचे कमेंट बॉक्स ऑफ किए हैं, बिकॉज बहुत सारे लोग कमेंट में लिंक शेयर कर रहे थे। अब वो लिंक पे क्लिक करते ही एक आम आदमी हो सकता है उसका तो पूरा अकाउंट ही गायब हो जाए, तो ऐसा पंगा मैं क्यों लेना चाहूंगा। वही चीज मैं आपको बोलना चाहूंगा कि डब्बा ट्रेडिंग वाले लोग जो हैं इनसे बचकर रहना। अगर आपको अपनी बेसिकली अपनी फैमिली की चिंता है ना, कभी भी लाइक ये कहें एक लाख के साथ खेल लो, भाई तुमको लत लग जाएगी जुआ खेलते खेलते। ये बात ध्यान रखो, पैसा नहीं है ना, मैं इसको पॉजिटिव मानता हूं। लोग ऐसी बुद्धि के होते हैं, वो सोचते हैं अरे पैसा नहीं है मैं कुछ नहीं कर सकता। मेरे भाई तुम्हारे पास अभी पैसा नहीं है, सही है, तुम्हारे पास नॉलेज भी नहीं है, पैसा अगर दे दिया जाएगा तो तुम उसको उड़ा दोगे। तुम्हारे माइंड पे साइकोलॉजिकली जब तक तुम स्टेबल नहीं होने वाले हो तब तक तुम कुछ भी नहीं कर पाओगे। ट्रेडिंग हो या रियल लाइफ हो, ये ट्रू रियलिटी है। लोग ऐसे हैं कि पूछिए मत, मतलब हाल देख रहे हो, लोग मेरे पास मेरे पास कई बार आ चुके हैं, सर हम 20 लाख के लोन पे हैं। लोन कैसे हो गया भाई? डब्बा ट्रेडिंग में लॉस कराया था, लॉस कराने के बाद में घर बेचकर पैसा देना पड़ा बिकॉज धमकी दे रहा था कि जान से मार दूंगा। समझ रहे हो, ये होता है उन लोगों के। आप खुद सोचो, कोई आदमी तुमको पैसा फ्री में क्यों देगा? सोचने की बात है ना, मेहनत करोगे तब देगा, फ्री में तो कोई किसी को बेसिकली पानी नहीं पिलाता। सच ये है। आप दिल्ली जैसी जगह पे जाना, कोई वहां पे बात भी करना पसंद नहीं करता। मैंने खुद फील किया है, विदाउट मनी कोई वहां पे किसी की हेल्प नहीं करता। देखो दिल्ली वाले बुरा मत मानना, बट मैंने अपना फील ये किया है कि डार्क बट ट्रू रियलिटी है, विदाउट रीजन क्यों किसी की कोई हेल्प करेगा, बात भी सही है। तो आप ये बात समझ लीजिए कि ये लोग आपको 20-20 लाख रुपए, 10-10 लाख रुपए डब्बा ट्रेडिंग के अंदर एक कह सकते हो वैल्यू दे देते हैं, और इनको बोलो कि मैं इस चीज में काम करना चाहता हूं ऑप्शन सेलिंग में, ना जी इसमें तो हमारा सॉफ्टवेयर अलाउ नहीं करता। क्यों भाई अलाउ क्यों नहीं करता? बिकॉज वो भी समझ गया कि ये बंदे का जेब में नहीं उतर सकता। क्यों? इसको पता है ऑप्शन बाइंग के अंदर नुकसान ज्यादा होते हैं, ऑप्शन सेलिंग में नुकसान कम होता है, वहां पे 66% चांस है जीतने के। प्लस अगर इसके पास थोड़ी बहुत बुद्धि होगी तो ये हैजिंग भी करेगा, और हैजिंग करेगा तो ये मंथली बेसिस पे दबाकर पैसा छाप के जाएगा, बिकॉज ये ऑप्शन सेलर है और पैसा बनाएगा ही बनाएगा। ये आपको हमेशा ऑप्शन बाइंग की तरफ लेके जाते हैं, ध्यान रखना। यहाँ पर आपके पास में फोन कभी भी आ सकता है इन लोगों की तरफ से, ये बात ध्यान रखना। क्यों? मैंने बोला ना, आपका जो डाटा है ना, ये लोग क्या करते हैं, आपके डाटा का यूज करते हैं। अभी डाटा आपका बैंक से भी हटाया जा सकता है। बैंक वाले बेसिकली बहुत सारे ऐसे एम्प्लॉय होते हैं जो ये काम करते हैं। मैंने काफी जगह पे देखा कि लोग लोगों का डाटा बढ़ रहा है। आपने देखा होगा, लाइक मैंने काफी बार फील किया, लाइक पेट्रोल पंप के ऊपर आप देखोगे कि हम स्कीम भरा रहे हैं, स्कीम के अंदर आपको फ्रिज निकलेगा, मोटरसाइकिल निकलेगी, उसके अंदर क्या है, आपका पूरा का पूरा डाटा जो है ना वो कलेक्ट किया जा रहा है, वो डाटा का गेम खेला जा रहा है। अब उसको कैसे आपके साथ यूज करेंगे, वो लोग आपको कॉल करेंगे, आपको डब्बा ट्रेडिंग के लिए कहेंगे। किसी ने बेचारे ने बोला कि डब्बा ट्रेडिंग है क्या, मुझको तो पता ही नहीं है, वो बोलेंगे आपको पैसे नहीं देने।
ट्रेडिंग इसलिए तो नहीं कर रहे हो ना आप कि आपके पास पैसे नहीं है? वो कहता जी सर इसलिए तो नहीं कर रहा हूँ। चलो जी पैसा एक काम करो हम दे देते हैं, बाकी तुम क्या करो पैसा कमाओ, खुश रहो, मस्ती मारो, कोई दिक्कत नहीं, दुबई घूमो, सिंगापुर घूमो, अपनी फैमिली को अच्छे से अच्छे खाना खिलाओ, होटल में घुमाओ, तुम पैसा कमाओ यार, दिक्कत क्या है। हमें बस खाली क्या करना, हमें कमीशन दे देना, थोड़ी सी कमीशन बोलते हैं, लाइक उनको फील होना चाहिए ना, आपको फील होना चाहिए कि इसका क्या प्रॉफिट। वो कहते हैं पर ट्रेड आप ब्रोकरेज चालीस रुपए देते थे, हमको बस दस रुपए दे देना पर ट्रेड, हमारा ये बिजनेस मॉडल है, ठीक है, आपको कोई फंड लाने की जरूरत नहीं है, ठीक है, आपको पर ट्रेड जो चालीस रुपए लगते थे ना वो केवल दस रुपए लगेंगे, ठीक है, इससे आपको भी प्रॉफिट है। एंड हम क्या करेंगे, अगर आपको लॉस होगा तो आपको घर से उठा लेंगे, ठीक है, ये सारे के सारे टर्म एंड कंडीशन ठीक है ठीक है करके आपकी हाँ जी हाँ जी करवा लेंगे, और उसके बाद में आपको पता ही है आपके साथ में क्या ट्रैप गेम खेला जा रहा है। तो मेरे भाई कोई भी अगर यहाँ तक की वीडियो देख रहा है ना, <laughs> इस बात को दिमाग में बैठा लेना, पोपट मत बन जाना इस चक्कर में। एक दो बार गलती होती है, गलतियां एक बार होती है, ठीक, तो धोखा हो गया, गलती हो गई, ठीक है, बट अगर बार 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 तुम इस गलती में जाओगे ना, बार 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 बार, तो वो गलती नहीं है, वो तुम्हारी मूर्खता है। और मैं खुल्लम खुल्ला बोलूंगा, कोई कहे कैसी बातें कर रहे हो, ये सच है। अगर मुझे पता लग गया कि यहाँ पर काम करने से पैसा बनता है या यहाँ पर काम करने से पैसा जाता है, जब मुझे पता लग गया है बिजनेस अपने काम का नहीं है, सिंपल सी बात है। अब मुझे कोई काम बोलने लगो, मैं अपनी बताना चाहूंगा, मुझे कोई काम नहीं आता, और नहीं आता नहीं आता एक्सेप्ट करो, सिंपल सी बात है ना। हमेशा ध्यान रखो, जो काम आपका नहीं है वो आप नहीं कर सकते तो छोड़ो उस चीज को, दूसरे पे फोकस करो। बट ऐसे लोग जो होते हैं ये ट्रैप में फंस जाते हैं कि एक लाख रुपए का क्या हुआ, चलो बीस हजार का लॉस हो गया, धीमे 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 उसके बाद क्या हुआ जी, दस हजार का प्रॉफिट हो गया, फिर क्या हुआ, फिर बीस हजार का नुकसान हो गया, ठीक, फिर क्या हुआ, फिर बीस हजार का प्रॉफिट हो गया। उनको फील ये आ जाता है कि हम चलो नुकसान तो हमने नहीं कराया, फाइनली हम जीरो लॉस पे खड़े हैं। यार तुमने सबसे कीमती चीज गवा दी अपनी लाइफ का, कम से कम छह महीने छोड़ो, छह दिन भी गवाए ना तुमने, तो तुम्हारा सबसे पहले तो टाइम वैल्यू चली गई। दूसरी बात है, गांधी जी अगर तुमने नहीं गवाए तो भी तुम्हें लग रहा हो तो टाइम वैल्यू तो गई ना, बट बहुत सारे लोग हैं ऐसे जो गांधी जी गवाएंगे, ठीक, और ये लोग आपको इतने बदतमीजी के साथ बातें करते हैं, इतनी ज़्यादा धमकी देते हैं, आपसे ऐसी ऐसी चीज़ें करा लेते हैं कि आप सोच भी नहीं सकते, समझ रहे हो। इस ट्रैप से हमेशा बचना। और ये कॉल आपकी नहीं यार, मेरे पास भी आती है, मैं बता रहा हूँ ना आपको, काफ़ी सारे लोग आते हैं, काफ़ी सारे ऐसे कॉल्स आती हैं, कहते हैं हम शेयर मार्केट से बात कर रहे हैं, नंबर कहाँ से मिला भाई तुझे, सोचने की बात है। और स्पेशली गर्ल्स होती हैं वहाँ पे, ताकि तुम गाली गलौज भी ना कर पाओ। देखो मैं अपनी बात करूँ ना, मजाक मजाक में सच बोलने वाली बात, तो भाई मेरा जब मन करता है, नॉर्मली मैं गाली नहीं देता हूँ ज़्यादा, ठीक है, गाली नहीं देता हूँ मीन्स बहुत ही बहुत ही बहुत ही एक्सट्रीम कुछ हो जाता है ना, लाइक बिल्कुल ही कोई तब होता है, अदरवाइज मैं गाली नहीं देता हूँ। बट जब मुझे ऐसे कॉल आते हैं ना, तो मैं अपनी पूरी की पूरी जो पीछे की इच्छा थी ना, इच्छा शक्ति जितनी भी थी, बहुत दिनों से गाली नहीं दी, मैं सारी यहाँ उतारता हूँ कि तुम्हारे पास में मेरा नंबर कहाँ से आया, पहले तो इतना बता दो। उसके बाद में वो कहती है यहाँ से आया, <laughs> वहाँ से आया या वहाँ से आया, देन मैं उनको भी सुनाता हूँ। मैंने कहा उनको भी सुना। अगर कोई कहता है मेरे बॉस से बात कर लो, बेटा तू उसको भी कॉल लगा, कोई दिक्कत की बात नहीं है। और फिर मेरा मन करे तो उसके रिकॉर्डिंग करता हूँ और <laughs> चैनल पे भी डालता हूँ।
रीजन ये है, समझ रहे हो? तो भाई मजे लो ऐसे लोगों के साथ में। मजे लेने का मीन्स कि कह सकते हो नंबर कहां से आया तुम्हारे पास में। ये स्कैमर्स जो होता है ना, देखो पहले पहले क्या हुआ करता था, ओटीपी स्कैम था, ये स्कैम था, वो स्कैम था। अभी स्कैम का तरीका बदल रहा है यहाँ पे। ये ये लोग क्या कर रहे हैं, इस तरीके से फ्रॉडबाजी कर रहे हैं, डब्बा ट्रेडिंग के नाम पे गेम खेल रहे हैं। सॉफ्टवेयर आता है, सॉफ्टवेयर यार मैं बना दूं, बताओ सॉफ्टवेयर कोई बहुत बड़ी बात हो जाती है क्या? सिंपल सी बात है, सॉफ्टवेयर आता है वो डाल दूंगा अकाउंट में और आपसे पूरे डॉक्यूमेंटेशन साइन करा लूंगा आपके। उसके बाद में मैं कोर्ट में भी जा सकता हूँ और जिसने मुझसे पैसा लिया था। और कोर्ट वोर्ट में नहीं जाते ये लोग, इनके क्या होता है, गुंडागर्दी वाला गेम होता है। आम आदमी बेचारा दस हजार रुपये महीना कमाता है, उसको तुम बोलो मैं तेरे घर पे आके खड़ा हो जाऊंगा, ठीक, क्या करेगा वो आदमी? वो कहेगा भाई एक काम करिए, पकड़ पैसे, गलती होगी तेरे साथ में जुड़ा, यही तो कहेगा ना वो बंदा। ये बात ध्यान देने की बात हो जाती है। काफी सारे लोग भी ऐसे होते हैं और काफी सारे लोग जानबूझ के इनके पास जाते हैं। काफी सारे लोग मेरे पास कॉल जब आती है कहते हैं डब्बा ट्रेडिंग कोई ऐप वाले को जानते हो? I was shocked कि वो ऐसा क्यों कह रहा है, बिकॉज ऐसे लोग ऐसे होते हैं, आ बैल मुझे मार, समझ रहे हो? उनकी लाइफ सब कुछ सीधी सीधी चल रही होती है, बट उनका कहना है ना जी ना, मजा नहीं आ रहा, मुझे कुछ ऐसी वाली चाहिए, ऊपर नीचे ऊपर नीचे ऊपर नीचे, है ना, ये वाला गेम खेलने में मजा आता है। सो I wish यार आप किस में हो, आप इस वाली कैटेगरी में हो तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, मुझे मैसेज कर देना, डब्बा ट्रेडिंग वालों का नंबर भी दे दूंगा, ठीक है, आप प्लान बना लेना अपना बेसिकली, अगर फिर भी आप मांगते हो तो। और अगर आपकी सीधी सीधी लाइफ चल रही है तो मेरे भाई मैं सीधी सीधी बात बोलूंगा, सेबी रजिस्टर्ड के साथ काम करना है, आरबीआई अप्रूव्ड पेयर में काम करना है, ठीक, कम खा लो मेरे भाई, ठीक, कम खाओ बट लंबा जाओ ना, सिंपल सी बात है, धीमे धीमे खाओगे तो लंबा जाओगे, सिंपल कॉन्सेप्ट है। और आज ही गधे पे सवार होने की कोशिश करोगे कि आज ही मुझे करोड़पति बनना है, भाई तुम करोड़पति छोड़ो, तुम रोडपति भी बन जाओगे और उसके नीचे जो भी पति होता होगा ना उसके नीचे वाला वो भी बन जाओगे। इतना बुरा हाल है मार्केट के अंदर। लोगों को देखो, लोग बेचारे दस हजार वाले जो बंदे हैं, मैं उनको कोई बुरा नहीं कहूंगा, बिकॉज उनकी जैसी एजुकेशन है, जैसी भी जगह से वो काम कर रहे हैं, बेचारे मेहनत कर रहे हैं, बट वो मेहनत कर रहे हैं, बट अगर वो उस मेहनत को कर रहे हैं और उनके साथ में ऐसा डब्बा ट्रेडिंग वाला गेम हो जाए ना, मरने पे बात आ जाती है। मुझे याद है, मुझे बोलने में कोई दिक्कत भी नहीं है, एक बंदा था, उनका मुझे कॉल आता है रात के समय, मैंने दो बार नहीं उठाया, चार बजे आया, छः बजे आया, मैं बिजी था। उस कंडीशन में हुआ क्या, उनका मुझे कॉल आता है, कहते हैं सर हमारे साथ एक स्कैम हुआ है। स्कैम कितने का है? वन पॉइंट फाइव लाख रुपीज़ का। पूरा का पूरा अकाउंट पूरा का पूरा अकाउंट गायब हो गया है और ये स्कैम हुआ है मेरी वाइफ के कारण। वाइफ ने उनको सारी की सारी चीज़ें बताई वगैरह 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 वगैरह। मैंने कहा ठीक है सर। देन मैंने सोचा यार बेचारा गरीब आदमी है, पूरी पूरे साल की इनकम थी उसकी डेढ़ लाख रुपए। फ़ोन पे बहुत बुरी तरह रो भी रहा था। सिंपल सी बात है, पहले उसको समझाया कि सर ऐसा बहुतों के साथ होता है। और ये ये पेटीएम वाला सीन मैंने ही बताया यार कि हम जो यहाँ पे काम कर रहे हैं, कहने के लिए कितने स्मार्ट फील होते हैं, आज ही हम पता नहीं क्या कर रहे हैं, बट अपना भी कट चुका होता है, ठीक है, कहीं ना कहीं किसी ना किसी का कट ही जाता है, वो कितना भी स्मार्ट हो या बेचारा कोई कितना भी सीधा हो। अब वो आदमी की बात की जाए तो उसकी बेसिकली वाइफ की वजह से, गलती की वजह से उसको इतना नुकसान हुआ। और उसका कहना यह था कि आज रात आत, आज हम आत्महत्या करने की सोच रहे हैं। मतलब गरीब आदमी गांव देहात से ऐसी जगह जहां पर दिन में चार सौ रुपये कमाना उसके लिए बहुत अच्छी बात, एक्सट्रीम मानी जाती है उसके लिए। अब उसका डेढ़ लाख रुपए चला गया, सोचने वाली बात है। बड़ी मुश्किल से लाइक कह सकते हो उसको समझाया, अप्रॉक्स एक घंटा बात करने के बाद में वो बातें समझा और क्लियर किया। और मजाक मजाक बाद में मैंने ये भी बोला कि भाई तुमने कुछ कर लिया तो लास्ट फोन कॉल मेरी है, मुझे उठा लेगी पुलिस, बिना मतलब कि तू भी शेयर मार्केट वाला है, तू आ जा पहले, तो प्लीज ऐसा कुछ मत करना, बाकी पैसा आता जाता रहता है। तब वो बेचारे दोनों के दोनों हंसे और हंसने के बाद में फोन कट किया। अब वरना आप खुद सोच सकते हो ऐसी कंडीशन में आदमी क्या करेगा यार, वो जान ही तो देगा ना, उसके पास बेचारे पे गरीब आदमी पे कुछ है भी तो नहीं ना, उसको ट्रैप में फंसाया जा रहा है ऐसे। तो ये डब्बा ट्रेडिंग वालों को ध्यान रखो, जैसे ही कॉल आती है मेरे भाई, इनको तो मजे लो, इनसे मजे लेने चाहिए भाई, तू तू बता तू क्या करता है, समझ रहे हो, मजे लो, टाइम पास करके कॉल कट कर दो, इससे ज्यादा कुछ करने की जरूरत नहीं है मेरे भाई। इस चीज को दिमाग में बैठा लेना, वरना ये एक्सट्रीम केस हो जाता है। मैं खुद बेसिकली इतना परेशान हो गया, मैंने कहा बता बंदों के साथ में इतना वो हो गया, और पुलिस केस करो ये करो, कुछ नहीं होने वाला, सिंपल सी बात होती है। स्कैम जो होते हैं ये पूरी प्लानिंग के साथ करते हैं ये लोग, तो इस तरीके से ध्यान में रखो। इनसे केवल एक ही तरीके से बचा जा सकता है कि आपको उस स्कैम का पूरा प्रोसेस पता हो। जैसे अब डब्बा ट्रेडिंग के बारे में पूरी पूरी कहानी मैंने यहाँ पे बता दी, ठीक है। अगर फिर भी कोई लाइक कह सकते हो डब्बा ट्रेडिंग में फंस जाता है, भाई तेरा कुछ नहीं हो सकता, मैं इतनी बात बोलूंगा, क्योंकि जो आदमी कह रहा है मुझे मारो मुझे मारो, तो मारेंगे ना लोग उसको। वही चीज यहाँ पे आती है, जब कोई कह रहा है मैं तो मरना ही चाहता हूँ, मर जा भाई, सिंपल सी बात है ना, एक लिमिट तक सेव किया जा सकता है। तो ये डब्बा ट्रेडिंग वालों से बच के रहो, इनके चक्कर में कभी नहीं पड़ना। शेयर मार्केट का बहुत गंदे वाला स्कैम है, लोगों की ज़िंदगी बर्बाद हो जाती है। मुझे ही पता है कि मैंने किस तरीके से एक घंटा बात की, बेचारे को कैसे कैसे समझाया। हर एक को ऐसे समझाने वाले नहीं मिलते, मैं पहले ही क्लियर कर देता हूँ। और अगर बेसिकली सोचो मेरे कॉल करने के बाद वो जान दे देता तो भाई मुझे उठा लेते, मेरा चैनल भी बंद हो जाता और मैं तो कुछ कर्मकांड किए ही नहीं, मेरा बिल फट जाता। ऐसा भी होता है, समझ रहे हो। तो आप देख सकते हो ये स्कैम के कारण लोग कितने बड़े प्रेशर में आ जाते हैं। सो I wish कि यहाँ तक की बातें क्लियर हो गई होंगी। फिर भी किसी के साथ में लाइक नीचे कमेंट करके बताना, किसी को ऐसे कॉल आते हैं क्या कि सर जी शेयर मार्केट में काम करते हो, आप कहते हो ना जी, और मैं तो रोना चालू कर देता हूँ। रोना मीन्स कह सकते हो, वो कहता है शेयर मार्केट में काम करते हो, मैं कहता हूँ ना जी नुकसान हो गया। कहते हैं कितना नुकसान हो गया? अजी तीस लाख का नुकसान हो गया जी। वो कहते हैं ओहो कैसे हुआ? मैंने कहा ये टिप वगैरह ली थी मैंने जी। देन वो कहते हैं अच्छा कहाँ से ली थी? मैंने कहा यहाँ से ली थी जी। वो कहते हैं ओहो अच्छा हम अपनी वाली टिप बताएं कैसे, आप पहले ट्राई करो, चार दिन ट्राई करो। मैं कहता हूँ पैसे भेज पहले, ट्राई तो तब करो, पैसे ही नहीं है। फिर वो क्या कहते हैं, फिर ऑफर देंगे यहाँ वाला कि हम आपको डिटेल देते हैं एक जगह की, आप कांटेक्ट कर सकते हो, देन आप वहाँ पे ट्रेड कर सकते हो, देन हम आपको ये करेंगे। ये पूरा पूरा इकोसिस्टम देख रहे हो, पूरा इकोसिस्टम, एक बंदा दूसरे बंदे के साथ कनेक्टेड, सिंपल सी बात है। मैं बताता हूँ ना, मेरे फोरेक्स बेसिकली मैं forex trading रिलेटेड बनाता हूँ, मेरे पास में काफी सारे लाइक मैं नाम नहीं लेना चाहूंगा, काफी सारे ऐसे लाइक कह सकते हो forex trading ब्रोकर हैं, उनका मैसेज पड़ा है फिफ्टी थाउजेंड रुपीज Sixty five thousand rupees पर वीडियो, समझ रहे हो, पर वीडियो, केवल महीने में एक वीडियो बनानी है और हम कॉन्ट्रैक्ट कर रहे हैं बारह महीने तक, क्या आप बनाओगे, एक साल का कॉन्ट्रैक्ट कर रहे हैं, तो देख रहे हो सिक्स पॉइंट फाइव लाख रुपीज। केवल करना क्या है, हर महीने एक वीडियो बनानी है, हर महीने एक वीडियो। किस बात पे? अजी कौन सा बेस्ट ब्रोकर है जी, ये सबसे बेस्ट ब्रोकर है जी, ये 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 धंधा चला रखा है इन लोगों ने, सिंपल सी बात है। और मैं हमेशा बोलता हूँ काम वो करना है जिसमें रात को सोते हुए चैन से सो पाए। अब काफी सारे क्लाइंट ऐसे होते हैं जिन लोगों को काम करना नहीं आता, वो बेसिकली ऐसे forex trading ऐप्स के अंदर फंस जाते हैं जो कि लीगल नहीं है। मेरा मानना सिंपल सा है, काम उनके साथ मैं खुद करता हूँ, जैसे कि मैं ZERODHA के साथ काम करता हूँ, भाई हंड्रेड परसेंट जेन्युइन है। कोई बंदा उंगली उठा दे कि तुम नंबर दो के ऐप के साथ काम करते हो, तुरंत चैनल डिलीट कर दूंगा। दूसरी चीज आ जाती है Alice Blue के साथ काम करता हूँ, ठीक। तीसरी चीज आ जाती है UPSTOX के साथ काम करता हूँ और खुल्लम खुल्ला बोल के करता हूँ, ऐसा नहीं है कि छुप छुपा के करता हूँ। हर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक देता हूँ बिकॉज ये हंड्रेड परसेंट लीगल है। अभी भी कहूंगा जिसका demat account नहीं है नीचे जाके खोल सकते हो, कोई दिक्कत की बात नहीं है, बिकॉज बिजनेस है ये प्योर, क्योंकि काम करो जेन्युइन तरीके से, प्रॉफिट सबको होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि आपकी जेब से पैसा जा रहा है, मेरी जेब से पैसा जा रहा है, कंपनी की जेब से पैसा जा रहा है। प्रॉफिट सबको होगा तभी बिजनेस ग्रो कर पाता है, इसमें कोई भी दो राय नहीं है। लोग कहते हैं कि भाई ऐसे वाले ब्रोकर के साथ काम कर लीजिए, वैसे वाले के साथ कर लीजिए। मैं आपको खुल्लम खुल्ला बोलूंगा, ट्रैप में नहीं फंसना है। डब्बा ट्रेडिंग ऐसे ऐप हो गए, फर्जी ऐप हो गए, ये ऑर्डर जाते ही नहीं है कभी ऑर्डर बुक के अंदर, तो आप खुद समझ सकते हो। और रही बात इनकी, तो यहां पर ये सेबी रजिस्टर्ड है और आरबीआई अप्रूव्ड है। सिंपल सी बात है, सिंपल सी चीज है। यहाँ पे अकाउंट ओपन करते हो, ओपन करने के बाद में दो नंबर है, nine eight three seven four eight two eight nine zero, second number है eight zero seven seven five two one zero four three. इनमें से किसी के साथ भी अकाउंट ओपन करते हो, आपका क्या प्रॉफिट होगा, आपको जेन्युइन ब्रोकर मिलता है सबसे बेस्ट मार्केट में। सिंपल सी बात है। यहां पर आपको और क्या प्रॉफिट होगा, आपको सीखने के लिए मिलेगा एजुकेशनल कंटेंट। आप इन नंबर पे मैसेज कर सकते हो कि भाई मैंने यहाँ पे अकाउंट खोला है, साथ में देन आप यहाँ पे मैसेज करोगे, जेन्युइन तरीके से काम किया जाएगा, बिजनेस को बिजनेस के तरीके से किया जाएगा, क्योंकि शेयर मार्केट के अंदर पूरा का पूरा बिजनेस मॉडल है, नॉट लाइक समाज सेवा। अगर ऐसा होता तो चुनाव लड़ रहे होते, है ना भाई, कॉमन सी बात है। तो माइंड के अंदर पूरे कॉन्सेप्ट क्लियर रखो, पूरी बातें पता होनी चाहिए, कोई भी धोखाधड़ी वाली चीज नहीं होनी चाहिए ऐसी चीजों में, सिंपल सी बात है। सो आई विश यार ये सारी बातें क्लियर हो गई होंगी। किसी को बुरा लगा हो डब्बा ट्रेडर को तो लग जाए, आई डोंट केयर। किसी को अच्छा लगा हो, सीधे साधे आदमी को जिसको बच गई उसकी जान, उसको भी कभी ऐसे कॉल आए थे तो यार नीचे कमेंट करके बताना कि कहीं मेरी तो गलती नहीं है, मैंने कहीं गलत जगह नंबर दे दिया, मुझे कॉल आते हैं, और वो भी उस नंबर पे कॉल आते हैं जो कि मेरे पेरेंट्स के अलावा, बैंक के अलावा किसी को पता ही नहीं है। कमाल की बात है, उस नंबर तक पे कॉल आते हैं कि भाई आप शेयर मार्केट में काम करते हो, एंड इतने कॉल बेसिकली मुझे मेरे जान पहचान वालों के नहीं आते जितने उन लोगों ने बेचारों ने मेरे साथ में कॉन्टेक्ट किया है विद इन लास्ट ईयर। कमाल की बात है। और गाली सुनते हैं कितनी सारी, देखो पेशेंस देखो उन लेवल का, उनका लेवल का पेशेंस देखो कितना ज्यादा है। पहली चीज तो क्या है, ऐसे बंदे को बिठाएंगे <laughs> जो बंदा इस चीज के लिए तैयार हो। भाई मुझे दो बंदे गाली दे देंगे और विदाउट एनी रीजन गाली दे देंगे तो मुझे गंदा फील होगा ना। और यहाँ पर तो इनको पता है कि हम लोग ट्रैप में फंसा रहे हैं, यहाँ पर तो इनको पता है कि हम इथिकली रॉन्ग वर्क कर रहे हैं। तो देखो ये रात को सोते कैसे होंगे यार, ये चीज नोटिस करो, ये सोते कैसे होंगे काम करने के बाद में? मान लो ने सुबह शाम तक दस लोगों को इस ट्रैप में फंसाया, तो ये सोते कैसे होंगे, रात को नींद कैसे आती होगी कि भाई हमने उनको डब्बा ट्रेडिंग में फंसा दिया। सो अब देख लो अब कैसे कैसे लोग होते हैं। तो आपके माइंड में कोई क्वेश्चन हो तो इन पर नंबर पर मैसेज करके पूछ सकते हो। प्लस हम लोग क्या करते हैं, संडे में साइकोलॉजिकल क्लास होती है, संडे के अंदर लाइव सेशन होता है 9:45 पीएम के आसपास, ठीक रात के समय डिस्कॉर्ड के ऊपर। आप चाहो वहाँ पे ज्वाइन कर सकते हो। नीचे मैंने डिस्कॉर्ड की भी लिंक दी है, बेस्ट demat अकाउंट्स की भी लिंक दी है। अकाउंट ओपन करके नंबर पर मैसेज करके बता सकते हो। देन आपका एक पर्सनल ग्रुप जिसके अंदर कह सकते हो यूएसडी आईएनआर के बारे में ट्रेड आइडिया शेयर किए जाते हैं। केवल मैं यूएसडी आईएनआर पे काम करता हूँ, इसके अलावा किसी और पे काम करने का लॉजिक भी नहीं बैठता है। अभी की बात की जाए तो अभी भी ट्रेड जो है यूएसडी आईएनआर में जो बताई थी ना मैंने कल ट्रेड, वही ट्रेड अभी भी कंटिन्यू रनिंग चली रही है और मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता, चलने दो, कोई दिक्कत की बात नहीं, आराम से प्रॉफिट गेन करेंगे। गांधी जी जाने नहीं चाहिए, मेन टॉपिक वो है, आराम आराम से लाइक कह सकते हो आने आने चाहिए, तो वो तरीका आप भी इंप्लीमेंट कर सकते हो। आई विश यहाँ तक की बातें क्लियर हो गई होंगी। मिलते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट वीडियो के अंदर।